कृषी दर्सन के देखंकेिया च infectनाजि शुफ ना नाजी भूल नहीं जानाजी ग्यान के एक रेसे आही जी संगी सोना किसी दर्शन के जुन ज्यान है तेनला हमना 36 गड़ किसान भाईमन के आर्थिक उन्नती अच्छा हो है और बढ़िया पोठ रहें काबर तुमन जानता हो देश का उहीं उन्नत माने जाते जिहां के किसान पोठ्थे और जिहां के खेत पोठ्थे संग्वारी हो अब धर्ती के मांग सजया तुमन आओ उखरे सिती हमना तुम अल्ला कम खर्चा मा कम मेहनत मा जादा फाइदा हो सकाए ऐसे सोच के हमर जोन किसी वैग्ञानिक वना खेती के जगहा है ति यहां नवा नवा जोन खोच करते नवा नवा बीज लाना थे नवा नवा खातू ला नया नया प्रकार के यंत्र लाना थे उखरे जानकारी देथन संग भी हो तो आज हम महां आप मल्ला कुसूम के खेती कैसे करे जाए इही विशेम जानकारी देवो यह जानकारी लेके पहली आवाव एक छोटे से विराम अभी सगन टीका करण भी चला थे वो है खूरा चपका खूरा चपका से दूद उत्पादन तूरंत कम हो जाथे भले जानवर के मृत्यू ना हो पर भी ओकर दूद उत्पादन एकदम कम हो जाथे एक ठंडिक दिन में हमार चपका में तिवार मन थे गुवर्धन पूझा ओकर ठीक बात खूरा चपका के टिका करण और गर्मी के दिन में आप लग खूरा चपका के बूश्टर डोस लगवाना है यह खूरा चपका के बचा होगे संग्वारी हो आवाव जानिन कुसुम के उन्नत खेती कैसे करे जाए और यह विशय के विशय सग्य के रूप में हमार बीच में आया हुए डाक्टर राजीव श्रीवास्तव यह इंदरा गांधी किस्विश्वित द्यालाय में हुए और यह मन हम पादप और प्रजनन भी सब्सक्राइब करना चाहिए तो सबसे पहली हम लाग खेत के तैयारी की से करें बताओ कुसुम की फसल 36 गड़ की बहुत ही उप्यूगत है हमारे चाटिस गड़ में धान की फसल खरीफ में बोई आती है और धान कटने में बहुत बार देरी हो जाती है नवंबर मध्य में दान की फसल कटती है उसके बाद रवी की अधिकांश फशलों के लिए समय निकल चुका होता है जो उप्यूग समय होता है अक्टूबर का उस स्थिती में कुसुम की फसल 36 गड़ के लिए बहुत ही उप्योगी है यह तिलहनी फसल है और तेल की जो कमी है उसकी पूरती इस अपर्चित नहीं है यहां की फसल है जो पहले भी ली जाती थी और इसका जो तेल है वो जो दिल के मरीज है उनके लिए सबसे अच्छा माना जाता है तो इस फसल की बहुत उप्योगता है जहां तक खेत की तैयारी का सवाल है इसके लिए एक गहरी जुताई करके खेत को त कतार से कतार की दूरी 45 सेंटीमीटर और पौदे से पौदे की दूरी 20 सेंटीमीटर रखना उप्युक्त मरे आता है और अगर नहीं कर पाते हैं किसान भाई तो छिड़का में भी इसको लगा सकते हैं और इस फसल की सबसे खास बात यह है कि जैसे हमारे यहां 36 गड़ में पानी की कमी है रभी फसल के लिए तो इस फसल को पानी बहुत कम चाहिए तो यह अच्छाइब के लिए थिन ग्राम थायरम से थोड़ा सा पानी चिड़क के बीज में यदि हम गीला करके उसका उपचार करते हैं फिर वाई करेंगे तो बहुत ही उप्युक्त रहेगा और तो भूमी जन्य रोग है उससे इस फसल की रोख होती है सर यह तो इस खेट के तैयारी बात अच्छा बीजोब बीजोब चार काबर कराएं किसान जेकर से काका लाभ होते तिनोल बतावा संग में इमा कौन प्रकार की बीजा हमर 36 बार बढ़े बहुत अच्छा है कतका गहीर में लगाना चाहिए तो कतका दूरियम लगाना चाहिए तेल बता दो कुसुम की फसल के लिए चार किलोग्राम इकड की दर से बीज की मातला लगती है इसका जो बीज उप्चार है थाहरम 3 प्रती किलोग्राम के हिसाब से भीज क्योंकि चिकना रहता है कड़ा थोड़ा ब्रा के और अगर थायरम को लगाएंगे तो वह बीज के ऊपर आ जाता है और जो बीज है वह उप्चारित हो जा तो यह बहुत ही उप्युक्त पाई गई है एक सो बीज दिन में पक जाती है और यह इसमें 33 प्रतिशत आई बीज में इस पानी में रोग है और जो भूमी जन रोग है उससे शुरूहत में फसल को नुकसा नहीं होता है और बाद में भी हमको उपज में इससे बहुत लाब मिलता है पानी कभ देन लगी करका कभा अधिकर काम करता तो बाद में भीमारी नहीं आती है जो पानी की बात आपने कही है वहाई के बाद में एक जासे चस्थ इरिगेशन धेने हैं तो वो भी दे सकते हैं लेकिन पानी भरना नहीं है खेत में हमको केवल जो संतरतपता है खेत की भूमी की वहां तक पानी देना है उसके बाद हमको 45-60 दिन तक हमको पानी नहीं देना है साथ दिन के बाद हमको एक पानी लगाना है और उसके बाद जब फुष्पन शुरू होता है उस समें पानी लगाना यदी है तो नहीं तो अगर पानी नहीं है तो एक साथ दिन के बाद पानी देने ही परियाप्त होता इस फसल में उसके बाद पानी नहीं देना है यह फसल कम पानी चाहती है जड़े गहरी जाती है तो कम पानी में यह अच्छी आती है बहुत अच्छा बताए आपके सबसे कम पानी में उत्पादन होने वाला खुब पैसा घुलो देने वाला पवधा आए है अच्छे यह जो खेट के तैयारी करते तेन समय कुछ खातू डारेल लगता है इस फसल में खाद की मात्रा भी सबसे कम लगती है इस फसल में जो नाइट्रोजन नत्रजन वो साथ केजी पड़ेकर फासफोरस 40 और पोटाश 30 लगती है तो दूसरी अगर फसलों से आप तुल ना करेंगे तो यह सबसे कम मात्रा है उर्वरक की जो इस फसल में चाहिए नत्रजन के आधी मात्रा और बाकी पोटाश और फासफोरस की पूरी मात्रा बवाई के समय नारी में डालके कुणा में डालके हम कर सकते हैं और जो आधी मात्रा रहती है नत्रजन की जब हम पहली सिचाई कर रहे हैं साथ दिन बाद मैंने बताया उसके बाद अग यहां कि उपयोगता है कि जैसा कि मैंने बताया कि इसकी पौधे की जड़ें बहुत गहरी जाती है तो यदी हमने आती है कंपोस्ट की वह एक हेक्टर के लिए परियाप्त होती है बहुत जादा नहीं डालना है इस फसल में एक बात ध्यान रखना है कि पौधे से पौधे के बीच की दूरी अगर हमने 20 cm रखनी है क्योंकि जितना जखे मिलता है पौधे को वह पौधा उतना ज्यादा फैलत रहती है उस समय इसमें अगर हम उसको निनाई करते हैं उसमें से थेने करते हैं तो बहुत प्योंकि होगदु जो को निकल रहा है प्रिषलित है और हो लगवाग लगवाग पालक комментарji म surge में आती है और उसकी जो पौशक तत्व हैं वो भी बहुत ज्यादा होते हैं तो एक अत्रिक्त लाब आए में किसान भाईयों के इससे हो सकता है तो संगी हो यह इसे खेती है जे में रोग राई घलो बहुत ज्यादा नहीं आवा केवल दूए प्रकार के रोग आथे और रोग आभी तो उन्हों ज्यादा नुक्सान नहीं पहुंचावाए और बात भी आगे तो हमानों रोगार और दवाई चीट करके कर से फैदा उठा स इस फसल में जो किस्में हैं जैसे मैंने आपको PBNS 12 बताया है पुराना किस्म लगाते थे JSF 1 नारी 57 यह जो किस्में यह 36 गड़ में लगबग 140 दिन में 145 दिन में पक रही हैं पुषपन इसमें 100 दिन में आता है और जो 36 कुसूम एक हम निकालने वाले किस्म जो पीछे प्रतिशत जो तेल की मात्रा है भरपूर उपज के साथ तो वह किसान भाईयों को बहुत लाब देगा इसके भंडारन में बहुत कठनाई नहीं होती है इसको बीच को अच्छे से धूप में सुखा कर और हम भंडारन इसका आसानी से कर सकते हैं और इसका अंकुरन अरे हरकू वाफ वीज कीट नाशक और आज खाज भी अरे इतना खर्चा कहा से अरे खर्च की चिंता किसे है मेरे पास है ये किसान क्रेडिट कार्ड कारड कारड अरे बैंकों द्वारा जारी इस कार्ड से किसान उसकी सीमा तक की रखम कभी भी बैंक से निकलवा सकता है और खेती वाड़ी की समगरी कभी भी खरीच सकता है तो अरे नादान बच्चे को एबीसी सिखा रहा है अरे काम धंदे की एबीसी तू कब सीखेगा ये देख विज्ञापन तेरे जैसे क्रिशी विज्ञान सीखे हुए युवाओं के लिए भारत सरकार के क्रिशी मंत्राले ने एक योजना बनाई है A.C.A.B.C A.C.A.B.C जी हाँ, A.C.A.B.C यानी Agri Clinics और Agri Business Center इसके तहट क्रिशी विज्ञान पढ़े युवाओं का चैन होने पर उन्हें मुफ ट्रेनिंग दी जाती है और हाँ, अपना कारोबार चलाने के लिए बैंक से लोन भी मिलता है इसके साथ ही अगर युवा अपने इलाके के किसानों की खुशहाली के लिए उन्हें खेती बाड़ी वा अपने कारोबार से जुड़ी लाब दायक जानकारी देते रहेंगे तो उन्हें लोन पर 36 से 44 प्रतिशत तक की सबसेड़ी भी मिलेगी तब तो मैं जरूर सीखूंगा काम धन्दे की ABC किसान भाईयों की खेती बाड़ी से चुड़ी हर समस्या का क्रिशी विशेशग्यों द्वारा तुरंद समाधान किसान कॉल सेंटर आप भारत के किसी दिर प्रदेश में रहते हों कोई भी भाशा बोलते हों आपकी समस्या चाहे फसल की बीमारी की हो खात की पशिव पालन की या क्रिशी से चुड़ी नई तकनी की अपनी समस्या का अपनी ही भाशा में समाधान पाने के लिए आप देश के किसी भी कोने से डायल करें एक पांच पांच एक विशिशक्य द्वारा आपको दी जाने वाली ये सला बिलकुल निशुल्क है ये सुविथा प्रात्य छे बजे से रातरी दस बजे तक निशुल्क प्लब है किसान कॉल सेंटर यानि एक पांच पांच एक विराम के बाद संगवारी हो तुँ हर्मन के फेर से स्वागत है आवाओ हमर जुन आज के बाजे चर्चा है कुसुम के खेती कैसे करे जाए उन्नट धंग से उलागे बढ़ावात है सबसे अच्छी फसल मानी जाती है कुसुम पुराने समय में करडी के नाम से इसका तेल बहुत प्रसिद्ध था और सब अपने खाने में दैनिक उप्योग में इसका उप्योग करते थे अभी इसका जो तेल है कुसुम का इसमें मोनो और पॉली अंसाचुरेटेट फैटी असिट जो की स्वास्थ के लिए फिर्दय के रोगियों के लिए सबसे उप्योग माने जाते हैं केवल इसी फसल के त आते हैं बेचते हैं तो उनको भरभूर दाम भी मिलेंगे और इसका तेल सबसे अच्छा खाने के लिए माना जाता है तो विटेमिन इसमें परियाप्त होता है ओलिक एसिट जो ओमेगा-3 है वो इसमें परियाप्त मात्रा में है और मोनो और पॉली अंसाचुरेटेट परियोगी माना जाता है तो संगी हो जटका कंटेल है तेल में तेल कि राजा कुसुम के तेल हम कही से कई सकतन का बरकिर्दय रोगबर घुलो फायदे बंदे वहां कई प्रकार के फायदा अब आवा थोड़ा एक ते जानली संगवारी हो सर्मी जानना चाहते हैं कि एक हेक बीच की मातरा भी सो रुपए के अंदर अंदर किसान की एक एकड़ के लिए परियाप्त हो जाती है खाद मैंने आपको बताया है कि इसमें बिलकुल कम लगती है कतार से कतार की दूरी बहुत जादा है तो वहाई में भी जादा खर्चा नहीं आता है तो पुलकास अगर ल लाब मिलता है यदि किसान बीज नहीं बेच के तेल बेचता है तो उसको और ज्यादा लाब मिलने की संभावना रहती है तो संगी हो कम खर्चा मां ज्यादा फाइदा देविया यह कुसूम के खेती लामन माने जाते अब संगी सब्सक्राइब आप से जानना चाहतन कि यह हैं तो पौधे बहुत बढ़ेंगे उसमें शाखाएं बहुत आएंगी और उसमें भरपूर हमको उत्पादन मिलेगा एक 36 गड़ में चराई की समस्या प्रमुख है इस फसल में कांटे होते हैं इसलिए इसको अगर हम बाद की अवस्ता में पत्तियों में कांटे आते हैं शुरू में नहीं रहते हैं तो अगर शुरू में इसको बचा लेते हैं तो बाद में इसमें चराई में समस्या नहीं है चोरी इसकी नहीं होती है और यह भी पाया गया है कि अगर दूसरी फसले लगी है तो बंदर इस फसल को बिलकुर नुकसान नहीं पहुचाते हैं दू किसान भाई कोई दूसरी फसल के साथ लेना चाहें तो जो कुसम की फसल है यदि इसको खिनारे इसका बीज डाल देते हैं चैने की फसल या गेहों की फसल के तो बाड़ी काम भी करता है काटे होने से उसमें कोई घुसेगा नहीं जानवर और यदि दो या तीन कतार इसकी सकते हैं दूसरी फसल को रोंकने के लिए कतार कतार बोनी में भी कर सकते हैं और असको ले सकते हैं संग्ई हो कि हमरी उत पादन उनकर वे पैसानवाइ मन्हां कहां जाकर गर्रिंगा हुए ऑ शंगता है यह फसल लगा साल में एक दूब दूब आर भी तो उसके बाद यह नहीं लगाई आ सकती है जहां तक आपने बीच के विपढन का बात करा कि इसको कहां बेचना है तो मंडियों में इसका विपढन आसानी से हो जाता है इसके अलावा कई ऐसी तेल उत्पादन करने वाली जो देश की प्रमुख कंपनिया हैं वो भी किसानों से सीधे इसका भीच खरीदती हैं अब बहुत बढ़ी है जानकारी आप हमर किसान भाई मलते हो कम खरचा मा जदा ज्यादा फायदा देवाईया स्वास्त के दिश्टी कॉन से घलो और पर्यावरन के दिश्टी कॉन से घलो सब्दाहर ले बढ़ी है बताये हो आपके बहुत-बहुत धन्यवाद जय जोहार ए मदरी आतीन बोले मदरी हाथी न बोले मदरी हाथी न बोले मतरी के खरवानू तरगे राम ये मतरी हाथी न बोले हो मतरी हाथी न बोले हो मतरी के खरवान वी तरगे राम ये मतरी आती न बोले हो मतरी के खालावान ओ धरगे राम ये मतरी हाथी न बोले हो मतरी हो तरगे राम ये मतरी हो मतरी हो तरगे राम ये मतरी हो मतरी हाथी न बोले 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 हो हाँ कैसे लागी संगवारी हो मज़ा आइस ना सहीं बात है अपन घर के दारभात अपन की संगीत के आम आनंद अलगे रिथे संगी हो तो संगी हो कि कुसूम के खेती हर डाहले लाबकारी दिखत हवा है कम खर्चा लाग थे कम खातू लाग थे कम पानी लाग थे और साथ में एकर बजार में खूब मांग घलो है एकर जो तेल है तेन हाँ सबसे अच्छा तेल माने जाते स्वास्त के द्रिश्टी कुन बर संग्वारी मनला जै जोहार